हलो स्टूडेंट स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल गौड ग्लासिस पर गौड ग्लासिस यानि मैस भी एंद मस्ती भी तो बच्छों आज की जो क्लास है बहुत खास है इसके अंदर हम करने वाले हैं जो सी बेसी हैंड़ूक है उसके कुशन करने वाले हैं exercise नंब इन वीडियो लेक्चर फॉर्मेट और इन पीडिये फॉर्मेट दोनों में मिलेगा अगर आप पीडिये फॉर्मेट में चाते हैं पूरी बुक का सॉलूशन तो आपको जाना पड़ेगा हमारी गौड ग्लासिस की एप पर जिसका लिंक आपको डिस्क्रिशन बॉक्स में म वीडियो लेक्चर आपको यूटूब पे मिली रहें इसको देखते रहें चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए बेल आइकन को फ्रेस करके रखिए और साथ ही अपने फ्रेंड्स को भी शेर कीजिए ताकि अगर उनों में भी इस तरह का कोई चैनल नहीं मिला इस तरह का कं सबसे साइज के अंदर जो सबसे पहला कोशन के अगर हम बात करें तो यहां पर कहता है पहला जो कोशन की बारे में बात कर दूँ पहला कोशन यहां पर एलिमेंट्री रो ट्रांसफोर्मेशन से आपको दिया हुआ है और एलिमेंट्री रो ट्रांसफोर्मेशन हमारे से सल क अजई उल्ष कर लिंगे करना होता है इसका डूते वाँ अगार्व का और यह सब ऑफ़से के कि इस्की फाइंड करेंगे चुनक время 10 करेंगे को क दो सनका होस्new 뛰 है कोशनली ऐंडर्य है उसके इसके बेज़ожет क frenży है श्क्रम। रिया हुआ नहीं देखा तो इसकी प्लेलिस्ट का जो लिंक है वहां पर जाकर सब सारे कंसेट्ट को देख लीजे समझ लीजिए तो यहां पर 8 प्लस 3 आगे आपके पास 11 उसके बाद हम इसका मुद्ला उसको इसकी लेटरेक्स खर्लेंगे निकाल सकते हैं निकालेगे आपके पास एलएवन के पास हई उससे निकालेंगे इन्वरस इन्वरस का farmula होता है Adjoint of A divided by Determinant of A Adjoint आपके पास यह है 2, 1, Minus 3 and 4 और जो Determinant है हमारे पास वो 11 11 से Divide करेंगे मतलब आप इसको ऐसे लिख सकते है 1 upon 11 into this इसको अंदर लिखने की जरूवत नहीं है इसको आप बाहर लिखा रहे हैं इसको और इसको छोड़ेंगे 0 plus 4 यह वाला जो element लेते हैं sign change हो जाता है plus 1 इसको और इसको छोड़ेंगे आप आप जाएगा 28 minus 6 28 minus 6 आपके पास 22 plus 4 इतासा जाएगा minus 8 तो यहाँ पर आपके पास 8 plus 22, 30 हो गया 30 minus 32 यानि आजाएगा minus 2 तो इसका determinant आता है हमारे पास minus 2 अब उसके बाद यहाँ पर adjoint हम direct नहीं निकाल सकते इसके लिए आपको co-factors निकालने पड़ेंगे इसमें तो आपने 2 by 2 में तो कर दिया direct लेकिन 3 by 3 में direct नहीं कर सकते आप, आपको co-factor निकालने पड़ेंगे a11, a12 a13, a21, a22, a23, a31, a32, a33 तो यहाँ पर जाएंगे आप a11 a11 और a12 और a13 इसके आप अल्रेडी निकाली चुके हो यह जो 4 था हमारे पास यहाँ पर 4 आ जाएगा इधर 22 था यहाँ 22 आएगा लेकिन यह जो 4 प्लेस होते हैं इनके sign हम change कर देते हैं तो यह आएगा minus 22 इधर सा आजाएगा minus 8 अगर हम a21 का निकालें मतलब second row first column में का निकालेंगे तो आएगा minus 7 plus 8 तो 1 हो जाएगा लेकिन यहाँ पर sign change होगा इसलिए minus 1 हो जाएगा उसके बाद second row second column पे हम जाते हैं आजाएगा 7 to 14 minus 12 यह आजाएगा 2 second row third column करते हैं minus 4 plus 3 यहनि minus 1 इधर आजाएगा आपके साथ plus 1 तो minus 2 1 और plus 1 उसके बाद a3 1 third row first column पे चलते हैं minus 2 आगया third row second column पे चलेंगे 4 minus 16 minus 12 इधर बन जाएगा plus 12 third row third column 0 plus में 4 यह आजाएगा आपके पास 4 तो यह आगया minus 2 12 and 4 अब उसके बाद इसका adjoint हम फाइंड करेंगे तो adjoint में हम क्या करते हैं जो co-factor आते हैं उसका हम कर देते हैं क्या कर देते हैं उसका transpose कर देते हैं तो transpose किया आपने 4, minus 22, minus 8, minus 1, 2, 1, minus 2, 12 and 4 तो transpose करने के बाद आपके पास value आगी adjoint की अब यह वाला formula हम लगाएंगे inverse आजाएगा आपका determinant है कितना determinant था minus 2 तो minus 2 से इन सब को आप divide कर दो अब यहाँ पर एक आद नमबर को छोड़के सारे divide हो रहे हैं तो divide कर दो तो minus 2 से अगर हम divide करेंगे तो क्या बचे का यहाँ पर minus 2 आएगा इधर plus 1 by 2 हो जाएगा इधर 1 हो गया, इधर 11 इधर minus 1, इधर आजाएगा minus 6, इधर 4 इधर minus 1 by 2 और इधर minus 2 तो यह आपका बन जाएगा A inverse उसके बाद next question पर जलते हैं next question हमारे पास है question number third अब इस third question के अंदर भी आपको दो बाड़ दे रहे हैं, एक में कहता है कि भई इसको matrix method से solve करना है, दूसरे में कहता है इसको row reduction method से solve करना है अब row reduction method भी आपके slavers से delete हो गया है, तो हम उसको यहाँ पर नहीं करने वाले हैं, अगर किसी को pdf solution चाहिए, तो आप जो god classes की app है, वहाँ से इसका pdf solution ले सकते हो, अब यहाँ पर देखिए आपके पास matrix method है, इसमें दो equation है, यहाँ भी दो equation है, दो two by two equation है, मतलब दो variable वाली equation है, तो पहले हम यहाँ से matrix बना दे, matrix यहाँ से बन गी, आपके पास, इसका नाम रख दिया आपने a, यहाँ आगए two, minus three इदर सा जाएगा three, five और जो variables हैं, उनके लिए matrix में आ लेते हैं x, variable एक x है और एक y है इसको आपको हमेशा column में लिखना है और इसके लावा जो b matrix होगी वो आएगी constant के लिए minus four और 13 अब यहाँ पर सबसे पहला काम होगा, अब determinant of a निकाल के चेक करोगी, solution possible है भी या नहीं भी है, तो यहाँ से आजाएगा 10, plus में 9 19 आ गया यह not equals to zero आ रहा है, इसका मतलब solution possible है, inverse उसका possible है inverse possible है, तो फिर solution भी possible है, अब inverse निकालने के लिए, adjoint निकालेंगे अब two by two का adjoint आपके पास आगया, directly five और two को exchange कर दिया, इन दोनों के sign change कर दिये तो inverse बन गया आपके पास adjoint of a divided by determinant, तो determinant आपके पास 19 इससे आपने डिवाइड कर दिया adjoint को अब जो हमने यहाँ पर इस equation को matrix में convert करा, तो यहाँ से आपके पास जो relation बन के आएगा वो क्या relation है कि हम a को अगर x से multiply कर रहे है, तो हमारे पास यह b के बराबर आ रहे है, तो यहाँ से x की value निकालनी है, तो आपको यहाँ पर क्या करना होता है, a inverse से और जो b matrix है, b matrix आपके पास है minus 4 and 13, इसको simplify करते है minus 20 और plus में 39, तो 39 में से 20 minus करोगे आ जाएगा 19, ऐसे करेंगे 12 और 26, तो 26 और 12, इतना होगे 38 19 से cancel करेंगे, तो यह 1 आएगा, यह 2 आएगा, इसका मतलब x की value आगी 1 और y की value आगी 2 next question पर जलते हैं, next question में कहता है यहाँ पर x plus y, बिल्कुल इसी तरीके से आपको simplify करना है, कुछ भी नया कुछ नहीं है, ठीके एक question और कर लेते हैं, आप समझ जाएंगे, उसके आगे की जो 2 by 2 के हैं, वह फिर आपको आगे भी try कर सकते हैं, तो पहले यहाँ पर हमने A matrix बनानी एक, आगा 1 1, 5 minus 7, फिर वह एक्स बनाओं, अब B बना लेंगे, determinant, minus 7, minus 5 आजाएगा, minus 12, not equals to 0, मतलब solution possible है, अब यहाँ पर आप निकाल लेंगे, इसका adjoint, minus 7 और 1 को exchange करना है, इन दोनों के sign change करने है, अब उसके बाद निकालो inverse, तो adjoint of A, divided by determinant of A, तो determinant आया, minus 12, उससे divide कर देंगे इसको, यह बन गया हमारे पास, अब relation हमारे पास फिर से वहाँ भी होई है, x की value नहीं, ऐसी निकालेंगे, x equals to A, inverse B, x की जएगे, x, y आ गया, inverse की जएगे, minus 1 by 12, minus 7, minus 1, minus 5 and 1, और B की value है, 1 and 29, यहां से आएगा, minus 7 और minus 29, तो minus 7, minus 29 बन गया, minus 36, इधर से minus 5 प्लस में 29, यह आ जाएगा, 24, और minus 12 से divide करोगे, तो यहां पर 3 आ जाएगा, यहां minus 2 आ जाएगा, तो x की value बनेगी 3, और y की value क्या बन रहे है, y की value बनेगी minus 2, नेक्स जो question है, इसके अंदर गयाता है, यहां भी आपको क्रेम, उसे matrix method से solve करना, यहां पर जो equations है, तीन equations है, तीन ही variable है, तो यहां पर जब आप equation बनाओगे, matrix बनाओगे, तो पहली matrix बनेगी, आपकी 1, minus 1, 2, रसा जाएगा 2, अब यहां पर देखो, x वाला component नहीं है, x वाला component नहीं है, तो x की जगे यहां पर आएगा 0, और यहां पर y की जगे आएगा 2, और z की जगे आएगा minus 3, यहां पर x, y, z तीनों है, इसका ध्यार रखना है कि क्या है, क्या नहीं है, उसके बाद x की जो value आएगी, वाजाएगी x, y, z तीन variable होगे, और जो b matrix है, वो बनेगी हमारे पास 1, 1, and 2, अब फिर determinant of a निकालो, column 1 से निकाल लेते हैं, 1, इसको और इसको छोड़ेंगे आजाएगा, 8, minus 6, 2 आगया, फिर minus, इससे निकालो, 3 से सीधा, क्योंकि यहां पर 0 आ रहा है, 0 के साथ कुछ हमें लिखने की ज़रूद है नहीं, तो 3 से करेंगे, इसको आजाएगा, 3, minus 4, minus 1, और आपके पास determinant आजाएगा, इसका minus 1, अब determinant निकालने के बाद, फिर हम इससे co-factor निकालने, तो यह co-factor आ गए, अब 3 by 3 में तो आपको co-factor निकालने पड़ेंगे, यह इसका co-factor आ गया, अब इसके value निकालो, 1st row, 1st column, तो 1st row, 1st column की तो 2 आ जाएगी, 1st row, 2nd column की निकालेंगे, 0, plus में 9, तो 0, plus 9 आएगा, लेकिन यहाँ पर sin change रहेगा, minus 9 आएगा, 1st row, 3rd column, 0, minus 6, तो यह minus 6 बनेगा, उसके बाद चलते हैं, 2nd row, 1st column पर आएगा, minus 4 और plus 4, 0 आगया, 2nd row, 2nd column, 4, minus 6, minus 2, 2nd row, 3rd column, minus 2, plus 3, 1 आगया, लेकिन यहाँ पर हो जाएगा, minus 1, 3rd row, 3rd row, 1st column, 3, minus 4, minus 1 हो गया, 3rd row, 2nd column, minus 3, यहाँ पर इस place की वज़े से बनेगा, plus 3, 3rd row, 3rd column बनेगा, आपका 2, तो जो adjoint है हमारा हो, adjoint क्या बन जाएगा, इसका transpose करतो, 2, minus 9, minus 6, 0, minus 2, minus 1, minus 1, 3, and 2, तो यह बनेगा, हमारा इसका adjoint, अब उसके बाद, उसके बाद का में क्या करना है, inverse find करना है, तो inverse के लिए जो determinant है, minus 1 है, अब minus 1 से इन सब को हम divide करेंगे, तो sine change हो जाएगा, तो यह minus 2 हो जाएगा, 0, plus 1, 9, 2, minus 3, 6, 1, and minus 2, यह inverse आगया, अब relation यहाँ पर भी होई बन रहा है, कि a को x से multiply करेंगे, तो b की बराबर आज़ा, जो पिछले हमने question में करा था, relation यहाँ भी होई है, तो x की value, a inverse into में b आगया, तो a inverse की value हमारे पास है, minus 2, 0, 1, 9, 2, minus 3, उसके बाद है, 6, 1, minus 2, into में b, b की value हमारे पास, 1, 1, 2, अब इसको करो, आप simplify, यहाँ से आएगा, minus 2, 0, और plus 2, 0 आगया, इता से करेंगे, 9 और 2, 11, 11, minus 6, 5, इता से करेंगे, 6, plus 1, 7, 7, minus 4, 3, तो x की value बनी 0, y की value 5, and z की value 3, अब चेक कर लो, कि हमारा answer ठीक भी है, या नहीं है, तो check जब आप करोगे, check आप हमेशा, जब आपका answer आएगा, तो answer sheet तो आपको मिलेगी नहीं, एक्जाम में न, तो check करने के लिए, आप equations को use कर सकते हो, x की जगर 0, put कर दिया, y की जगर 5, तो यह minus 5 बन गया, यहाँ पर करेंगे 3, 3, 2, 0, 6, 6, minus 5, 1 के बराबर आ रहा है, तो ऐसे आप किसी भी equation में रखे, अपने answer को check कर सकते हो, satisfy कर रहा है या नहीं कर रहा है, next question पर देखते हैं, एक ओर 3 by 3 का question करते हैं हम इससे, तो question नमा हमारे पास यहाँ पर E है, तो same काम पहले आप A matrix बनाओ, 2, minus 3, 5, 3, 2, minus 4, उसके बाद 1, 1, minus 2, X आगे आपके पास, X, Y, Z, और उसके बाद B matrix आगे आपके पास, 1, 5, and minus 3, अब यहाँ से, 1, minus 5, minus 5 है, यह minus भी है हैं आपके, तो हम determined निकालते हैं पहले, 2 into में, इसको और इसको छोड़ेंगे, minus 4 और plus 4, 0 आगया, फिर plus 3, इसको और इसको छोड़ेंगे, minus 6, plus 4, minus 2 आगया, plus 5, 3, minus 2 यह हो गया, 1, यहाँ से ही तो 0 हो गया, यह minus 6, plus 5, यहाँ पर भी determinant आ रहा है, हमारा minus 1, यह भी not equal to 0 आ रहा है, मतलो solution यहाँ भी निकलेगा, अब इसके co-factor निकालो, अब co-factor निकालके, फिर हमें adjoint बनाना होता है, तो क्या हम direct adjoint बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं, जो co-factor हम लिखते हैं, co-factor के answer को आप transpose करके लिखते जाओ, लेकिन यह काम तभी करना, जब आप अच्छी तरह expert हो जाओ, ठीके, जैसे पिछले question में हमने क्या करा था, पिछले में हमने यहाँ पर यह co-factor निकाले थे, फिर इनका transpose करके adjoint बना दिया, अब मैं सीधा adjoint लिख रहा हूँ, निकालूँगा तो मैं यह लिखूँगा मैं ऐसे, बस इतना फरक होगा, ठीके, तो adjoint हम सीधा बना देंगे, तो हमारे पस यह जो तीनों आते हैं, 0, minus 2 और 1, अगर हमने इसी से निकाला है, तो यह इसके co-factor बनगे, तो इसको आपको लिखना है, column में, 0, और यह वाले का sign चेंज करेंगे, plus में, यहाँ पर आजाएगा 1, तो यह वाली term होती है, 4 term, यह, यह, यहाँ, और यहाँ, यह चारो term के sign आपको change करने होते हैं, यह आपको हमेशा ध्यान रखना है, अब उसके बाद हम इसका निकालते हैं, second row, first column का, यह वोगा 6, minus 5, 1, तो यहाँ पर आजाएगा minus 1, second row, second column का निकालते है, minus 4, minus 5, minus 9, second row, third column निकालते है, 2, plus में 3, 5, यहाँ आजाएगा minus 5, उसके बाद फिर third row, first column का निकालते है, यहाँ आजाएगा 12, minus 10, 2, third row, second column निकालते है, minus 8 और minus 15, 15, minus 8, यहाँ 23, और उसके बाद फिर हम third row, third column निकालते है, 4, plus में 9, यहाँ आजाएगा 13, एड्जोइंट हम चेक कर लेते हैं, एक बार एड्जोइंट हमारा ठीक है या नहीं है, तो 0, minus 1, 2, 2, minus 9, 23, 1, minus 5, and 13, इसका sign हमें change करना था, ठीक है, इदो 4 प्लेस होते हैं, यह, यह, और इन 4 हो के sign आपको change करने हैं, तो minus 23 आ रहा था हो, आपको plus 23 यहाँ पर लिखना था, एड्जोइंट आगे आप inverse निकालेंगे, inverse हमारे पास minus 1, तो minus 1 से सबको divide करेंगे, तो यह 0 हो जाएगा, यह 1 हो जाएगा, यह minus 2, यहाँ पर minus 2, plus 9, minus 23, इदर आजाएगा आपके पास, minus 1, 5 और minus 13, यह हमारे पास बन गया, इसका inverse, अब inverse निकालने के बाद, फिर हमारे पास relation होई होता है, x equals to a inverse b, a inverse को b से multiply करते हैं, इसको multiply करते हैं b से, 1, minus 5 और minus 3, क्या क्या हैगा, आपके पास देखो, 0 into 1, 0 हो जाएगा, यहाँ से minus 5 आएगा, यहाँ से plus 6 आएगा, तो यह बनेगा आपका 1, उसके बाद, यहाँ से देखो, minus 2 और minus 45, तो minus 2, minus 45 होगे, minus 47, minus 47 प्लस में 69, 69 minus 47, यहाँ आएगा आपके पास 22, उसके बाद देखो, यहाँ से minus 1, minus 25, minus 6, minus 6 प्लस में 39, तो 39 में से आप 6 करोगे, minus, यहाँ पर आएगा, minus 25, यह होगा, minus 1, यह minus 25, minus 26, minus 26 प्लस में 39, तो यह बनेगा आपके पास 13, एक्स की वेल्यू बनेगी 1, य की वेल्यू बनेगी 22, और जेट की वेल्यू बनेगी 13, तो यह तीन वेल्यू आपके पास आजाएंगी, using matrix method, दो कोशन हमने 2 by 2 के करें, दो कोशन हमने 3 by 3 के करें, तो अब आप बाकी की कोशन भी इसी तरीके से solve कर पाऊगे, अब कुछ कोशन करते हैं, हम यहाँ पर क्रेमर रूल से, अब क्रेमर रूल से अगर हम करेंगे, तो हमारे पास पहला जो कोशन है, इसमें यह 2 by 2 है, यह भी 2 by 2 है, यह भी 2 by 2 है, तो क्रेमर रूल के अंदर सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, डी बनाते हैं, डी हम कैसे बनाते हैं, 2 minus 3, 3, 5, यह निकालते हैं, तो वैज़ एक 10 plus में 9, यह आगे आपके पास 19, ठीक है, अब उसके बाद बनाएंगे हम D1, तो D1 के लिए आपको क्या करना है, जो पहले वाला कॉलम है, उसकी जगे आपको यह constant रखने है, minus 4 और 13, पहले कॉलम की जगे रखने हैं, दूसरा कॉलम रखने हैं आपको सेम, यह जाएगा minus 20, plus 39, यह भी 19 आगया, फिर निकालते हैं D2, तो D2 में क्या करेंगे, पहला कॉलम सेम रखेंगे, और D2 की जगे, minus 4 और 13 आजाएगा, यह जाएगा 26, plus में 12, यह आगया हमारे पास 38, अब जो X की वेल्लू होती है, X की वेल्लू होती है, D1 अपॉन में D, यह जाएगा 38 अपॉन में 19, तो अंसर आगया यहाँ पर, 1, और जो Y की वेल्लू होती है, D2 अपॉन में D, तो यह जाएगा 38 अपॉन में 19, इसका अंसर आजाएगा 2, उसके बाद जो next है, हमारे पास X प्लस Y इक्वल्स to 1, तो इसका second part है, इसमें D निकाला हमने, 1, 1, 5, minus 7, minus 7, minus 5 आगया, minus 12, फिर D1 निकालेंगे, तो यहाँ पर constant 1 है, और 29 है, तो यह जाएगा 1 और 29, यह रहेगा same, तो minus 7, minus 29 आगया, minus 36, फिर D2 निकालो, अब पहला जो कॉलम है, उसको same रखना है, दूसरे कॉलम को change करके यह लिए आना है, यहाँ 29, minus 5, यह जाएगा 24, अब यहाँ से X की value निकालोगे, तो D1 upon में D, यहाँ minus 36 upon में, minus 12, answer आगया 3, और Y की value निकालेंगे, तो आएगी D2 upon में D, यहाँ 24 upon में, minus 12, answer आगया इसका minus 2, उसके बाद देखिए, जो 5th part है इसका, उसके बाद सी दम 5th part पे चल रहे हैं, तो 5th part में क्या कहता है, यहाँ पर अपने जो D बनाया, यह D आया, minus 12, और minus 2 और 1, उसके बाद 4 और minus 2, अब यहाँ पर D निकालो, क्या जाएगा 4 minus 4, यह आजाएगा 0, अगर यह 0 आजाएगा, तो हमारे पास फिर दो, unique solution नहीं होता, मतलब हम इसके x, y के solution नहीं निकाल सकते, फिर हमें यहाँ पर find करना पड़ेगा, D1 और D2 को, अगर उसमें से कोई 1, non-0 आ गया, तो हम लिखेंगे को इसका solution ही नहीं है, तो हम लिखते हैं यहाँ पर D1, अब D1 क्या है हमारे पास, 3, 5 को हम इदार रखेंगे, 1, minus 2 इदार रखेंगे, minus 6, minus 5 यह आगया, minus 11, यह यह not equals to 0 आ गया, इसका मतलब इसका कोई भी solution पॉसिबल नहीं है, तो यहाँ लिखेंगे हम 9 solution, उसके बाद अगर हम next questions पर चलें, यहाँ पर एक 3 by 3 का question हमारे पास, 2 question हमारे पास 3 by 3 के हैं, तो यहाँ से हम D बनाते हैं, 1, minus 1, 1, और 2, इधर से X नहीं है, 0, 2, minus 3, इधर से करेंगे तो 3, minus 2, और 4, अब इसका हम D निकालेंगे, अब यहाँ पर अगर आप इसका D निकालोगे, तो इसका D आपका आएगा, X minus 2Y plus में 2Z equals 2, इसका D निकालेंगे, इसका D आएगा, हमारे पास minus 1, ठीक है, डेटरिमेंट जैसे हम 3 by 3 का निकालते आ रहे हैं, वैसे ही, फिर हम D1 निकालेंगे, तो D1 के अंदर हम क्या करेंगे, यह जो 1, 1 और 2 है, इसको हम यहाँ पर ले आएगे, 1, 1 और 2, बाकी सब कुछ हम वैसे ही रखेंगे, आप इसका डेटरिमेंट आप सॉल्ल करोगे, तो इसका डेटरिमेंट आपके बास बन रहे है, 0, उसके बाद D2 निकालेंगे, तो D2 में क्या आएगा, जो पहला कॉलम है, वो सेम रखना है, जो सेकिंड कॉलम है, उसकी जगे 1, 1, 2 रखना है, आप इसका डेटरिमेंट आप निकालेंगे, तो इसका डेटरिमेंट बन रहा है माइनस 5, और फिर हम निकालेंगे D3, तो पहले डो कॉलम आपको सेम रखनें, 103, 91, 12, 92, और लास वाले कॉलम में आ जाएगा 1, 1, 2, इसका डेटरिमेंट आ रहा है, minus 3 तो अब मैं x, y, z की value निकालनी है तो x की value क्या होती है d1 upon में d, यानि 0 upon minus 1, answer आजाएगा 0, y की value होगी d2 upon में d, minus 5 upon minus 1, answer आजाएगा 5, d3 upon में d, minus 3 upon में minus 1, answer आजाएगा आपका 3, answer बनेगा 0, 5 and 3 उसके बाद जो next question है हमारे पास, next question पर चलते है example number यह ninth है इसका, question number ninth, तो सबसे पहला काम वही d बनाओ आप, 2, minus 1, minus 3, 3, 2, minus 5, 5, 1, minus 8, इसका d निकाला हमने तो इसका d हमारे पास आ रहा है, 0 के बराबर फिर जो हम d1 निकालेंगे तो d1 में हम क्या करना है, जो यह constant है 1, 0, 3 इसको हमें रखना यहाँ पर minus 1, 2, 1, minus 3, minus 5, and minus 8 इसका determinant निकालेंगे तो इसका determinant आ रहा हमारा 22 यानि यह not equals to 0 आ रहा है, d1, d2 या d3 इन तीनों में से कोई एक भी नौन जीरो आ गया, तो solution क्या हमारा बनता है, solution बनता है, no solution अगर यह d1, d2, d3 इन तीनों 0 आ जाएंगे, तो फिर हमारे पास दोनों चैसिस हो सकती है, no solution भी हो सकता है, infinite solution भी हो सकता है, इस तरह के question हमने ML में काफी सारे कियें, अगर आप इस तरह के questions को देख रहे हैं, तो आप ML वाले जो questions है, grammar rule के वो देख सकते हैं, वहाँ से अगर तीनों 0 हो जाएंगे, तो फिर आगे क्या होगा, तो आज की इस वीडियो में हम इतने questions लेते हैं, I hope आपको इन questions से CBSC handbook की questions को करने में help लेगी, और आप अपनी तयारी जो है, उस book से भी अच्छे तरीके से कर पाएंगे, आज की वीडियो में इतना ही, thanks to all of you.